असलाम अलेकुम रह्मत अलाहि बरकातों कैसे हैं आप सब लोग अल्ला आप सबको खुश रखे मैं आज कलेजी शीख कबाब बना रहूं उसके लिए कलेजी ली कलेजी को साफ चार पांस पानी से धोली वैट विनिगर दाल के विनिगर दाल ले से उसमें बो नहरती इसलिए थोड़ी देर पांस मिनेट दाल के रख लेना अब इसमें मैं लाल मिर्च पोडर, धनिया पोडर, हल्ती, जीरा, नम्हा्त, काली मिर्च एम इस वख चीजों को मिक्स कर ले रहा है बि मिल्ला है रहम महरे है ज्यादा मसाले ने दाल लेना कम दाल लेना मसाले अम इसको फ्राय करना रहता ना मसाले छुड़ते तेल में इसलिए इसमें लाए अब इसमें तेल ना दालना कुकर में दाल के दो या तीन चीटी लेना इसको आप चाहे तो इसको इसमेरिनेट करके आदे घंटे के लिए रेट पे भी रख ले सकते हैं अब इसको कुकर में सिटी लेने के लिए रखोंगी देखे पूरा पाने खतम होने तक इसको पका लेना अब इसको एक पिलेट में थंडा होने के लिए निकाल लोंगी अब यह थंडा हो गया विस पे से थोड़ा सा हम कानफिलर का चिटकाव देंगे तेल में दालने से मसाला ने छुड़ता इसलिए में थोड़ा थोड़ा दाले था थंडा होने के बाद में दालेना गरम ने दालेना रजिस को मिस कर लेके काड़ी में लगा लेंगे काड़ी होती ना इसमें लगा लेंगे देखे मैं इस तरह बना ली अब इसको तेल में तर लेंगे बिस्मिल्लाहिरामा ने रहे आपको कैसे लगी आप कमेंट में बताईए अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें तरह थोड़ा फिरा फिरा से तल लेना लिखे हम आटा कोट करें ना उससे मसाला उसमें शुट्रा ले अगर हम आटा ने लगा लिए तो मसाला शुट्रा तेल लाल भी होते मसाला भी ने शुट्ता ये रसिपी आप जरो ट्राइ करें ये रसिपी आप जरो ट्राइ करें ज्यादा कायम ने लगता दो ये तीन शुटी लेना गलाना रहता अंदर तक पकना है ताना इसलिए जिदा आप शीट लगा के तल लेंगे तो कच्छी रह जाती अंदर तक ये रसिपी हो और मसाला बिंकुल ने शुटा तेल में ये तेल डाले थे ना उसी तरह का तेल सारा है नेजी तयार है कलेजी शीख कबाब कैसा लगा आया नमजा आप भी मेरे अन्दाज में बनाई है इंशाला आपको भी पसंद आएंगा मेरे चैनल को सब्पॉट करते रहें आप तक सब्पॉट करें आगे भी सब्पॉट करें पलिस साथ रहें मेरे दिखें कडक है इसलिकुल कडक है अंदर से स्वाउट उपर से कडक होती है अलार आफिस